हेलो दोस्तों, आज हम जो कहानी सुनने वाले हैं, उसका नाम है नीला सियार एक बार एक सियार एक दूबी के घर में गुश गया और कपड़ों को रंगने के लिए नीले रंग से भरे बड़े होद में जाके छिप गया जब बहार निकला, तो पूरा नीला हो गया था जब सियार जंगल वापस आया, तो सारे जानवर उसे देखके डर गए उन्हें समझे नहीं आया कि ये अजीब सा जानवर कौन है सियार बोला, डरने की कोई बात नहीं है मुझे भगवान ने विशेश तोर पर बनाया है उसने मुझे तुम लोगों का राजा बना कर भेजा है जंगल के सभी जानवरों ने उसे अपना राजा माल लिया ए दिन जब नीला सियार अपना दर्बार लगाए बैठा था तभी उसे कुछ और सियारों के चिलाने की अवाजे सुनाई दी अपने साथियों की अवाजे सुनकर भेभी इतना जोश में आ गया कि जोड-जोड से चिलाने लगा बस फिर क्या, सारे जानवर समझ गए कि उनका ये राजा कोई और नहीं है, बलकि सियार ही है वे सब लोग बहुत नाराज हुए और उन सब ने मिलकर सियार की खुब पिटाई की खुब पिटाई की और उसको वहाँ से भगा दिया